हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके फेवरेट वीडियो गुरु में, जहां हम आपके साथ जुड़े हैं आपको बैंक और एसएससी दोनों की तैयारी करवाने के लिए। आप देख रहे हैं आज का टॉपिक प्रैक्टिस सेट है। एज प्रॉमिस्ड, अब जो पढ़ाया है रिवाइज तो करना है। अब आज आपका काम क्या है पहले आप वो समझिए। आज आप हमारे वीडियोस को हर एक क्वेश्चन के साथ पॉज करेंगे, अपनी कॉपी और पेन के साथ बैठेंगे, अपना आंसर खुद लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद हम जब आपको आंसर्स बताएंगे तो आप सिर्फ इतना चेक करोगे कि आपका आंसर बिल्कुल सही है या गलत है। दैट इज इट। और वीडियो के एंड में आप अपना एक स्कोर कार्ड बनाएंगे, यही डिटरमाइन करेगा कि आपको एग्जाम्स में कितने मार्क्स मिलने वाले हैं, ठीक है। जो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है वो स्टार्ट हो रहा है एवरीवन से। क्वेश्चन लिखा है everyone in the room were singing and laughing when the teacher came in to teach, no error. Clear? अब जब आप सेंटेंस को देख रहे हो तो आपको क्या दिख रहा है? ये सेंटेंस शुरुआत दे रहा है आपका एवरीवन से। प्रोनाउन चैप्टर में हमने आपको ईच और एवरीवन के साथ एक रूल पढ़ाया था। हमने क्या पढ़ाया था, जब भी सेंटेंसेस में यूज होते हैं तो इंडिविजुअल चीजों के लिए होते हैं और एवरीवन सारी चीजों को एक साथ लेके चलता है, तो इसका मतलब दोनों ही का फॉर्म जो है हमारे सेंटेंस में वो कैसा है, सिंगुलर है। अब अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी तो सिंगुलर होगा। अब आप एक बार सेंटेंस को वापस से पढ़िए, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है? Everyone in the room were singing and laughing. यहाँ पे हम किसे यूज कर रहे हैं? वेयर को यूज कर रहे हैं, जबकि इसका यूज होना नहीं सही है, है ना। When the teacher came in to teach, तो इसका मतलब मेरे को ये जो प्लूरल फॉर्म मेंशन्ड है इसको हमें क्या बनाना पड़ेगा? सिंगुलर बनाना पड़ेगा। यस और नो? तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? वेयर को हम रिमूव करेंगे और उसकी जगह पे हम किसको प्लेस करेंगे? वॉज को। इज दैट क्लियर? हमारा करेक्शन हो जाएगा everyone in the room was singing and laughing when the teacher came in to teach. Is that clear? Everyone. चलिए अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The people of South Africa came out to vote. South Africa के सारे लोग वोट करने के लिए बाहर आए। The people of South Africa, यहाँ पे आर्टिकल द इसलिए जा रहा है क्योंकि you are talking about the entire group of people from South Africa. They all came out, वो सब बाहर आए। किस लिए बाहर आए? To vote. Purpose, purpose infinitive लेता है, है ना। इन लार्ज नंबर्स, बहुत सारे लोग इकट्ठे, इन लार्ज नंबर्स डिस्पाइट, है ना, despite of the threat to their lives. Large numbers इसीलिए देयर लाइव्स सही है, क्योंकि यहाँ पे प्लूरल है तो ये भी आपका प्लूरल होगा, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं। जैसा हमारा सब्जेक्ट है बिल्कुल वैसे ही हमारा वर्ब जा रहा है, है ना। लेकिन देखो एक चीज बहुत डिफरेंट से दिख रही है, वो है डिस्पाइट ऑफ। वो क्या दिख रहा है आपको? डिस्पाइट ऑफ। अब डिस्पाइट के साथ अगर बात की जाए तो ये चीज हमेशा याद रखिएगा कि इंस्पाइट आपके सेंटेंस में ऑफ लेता है।
लेकिन डिस्पाइट आपके सेंटेंस में ऑफ कभी नहीं लेता, डिस्पाइट अकेले बैठता है, इसका मतलब हमारा करेक्शन यहाँ से हो जाएगा कि आपको ऑफ रिमूव करना होगा after despite. Is that clear? मेरा करेक्शन होगा the people of South Africa came out to vote in large, uh, numbers despite the threat to their lives. Is that clear? चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is unless, मतलब ये कंडीशनल सेंटेंस है। Unless the entire nation does not cooperate, we cannot hope to maintain law and order. जब तक ये पूरा नेशन हमारे साथ कोऑपरेट नहीं करेगा, हम ये सोच नहीं सकते कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहेगा, है ना। तो unless the entire nation does not cooperate, now what you are seeing is unless तो नेगेटिव है ही, साथ में हमने डज के साथ भी नॉट लगा दिया जो भी नेगेटिव है। क्या एक ही सेंटेंस में दो नेगेटिव्स की जरूरत होती है? अनलेस ऑलरेडी नेगेटिव बना रहा है, शुरुआत अनलेस कर रहा है तो सेंटेंस भी नेगेटिव जा रहा है, दोबारा हमें क्या नॉट का जरूरत था? तो सबसे पहले तो ये जानिएगा कि we do not use double negatives together in a sentence, ठीक है। दो नेगेटिव्स एक ही सेंटेंस में यूज नहीं किए जाएँगे, एक नेगेटिव काफी है कन्वे करने के लिए मीनिंग, है ना। अब यहाँ ये तो क्लियर हो गया कि नॉट नहीं होगा, तो जाहिर सी बात है जो हमारा करेक्शन भी बैठेगा वो सेकंड पार्ट में होगा। डज नॉट को आपको रिमूव डज नॉट, हमारा करेक्शन हो जाएगा unless the entire nation cooperate, क्योंकि डज के साथ नॉट था तो हमारा रिमूवल भी वही होगा। Cooperate we can not hope to maintain law and order. Is that clear? Let's move further. Next we have she had to come out of the house herself and buy some medicines as there was no other alternative. पहले एक काम करिए, हमारी वीडियो को पॉज करिए और फिर खुद से सोचिए कि इसका आंसर क्या होगा। आई होप आपने ऐसा कर लिया होगा। अब आप एक चीज देखो, हमने यहाँ पे सेंटेंस में दिया हुआ है कि she had to come out of the house herself and buy some medicines, उसे खुद घर के बाहर आना पड़ा और कुछ मेडिसिन्स खरीदने के लिए, as there was no other alternative, है ना। ऑल्टरनेटिव का मीनिंग क्या होता है? अदर। ऑल्टरनेटिव मतलब क्या? मुझे ये पेन नहीं चाहिए, give me an alternative one, ठीक है। मुझे रेड से नहीं लिखना, ऑल्टरनेटिव कलर से लिखना है, मतलब दूसरे कलर से, अदर कलर से। और इसके बगल वाला कौन सा वर्ड है? अदर वर्ड है। जब दोनों ही मीनिंग सेम है तो क्या दोनों एक साथ कभी बैठेंगे? हमारा स्टेटमेंट क्या होगा? She had to come out of the house herself and buy some medicines as there was no alternative. There was no के साथ अदर यहाँ पे सेंटेंस में यूज नहीं किया जाएगा, आपका करेक्शन हो जाएगा। Alternative means other options, so no need, so there is no need to use other with alternative. हम अदर को यूज नहीं करेंगे। क्लियर? चलिए, ये एक नया कॉन्सेप्ट होगा जो आपने सीखा है।
आगे बढ़ते हैं। The mother was worried because her child's performance at school was dissatisfactory. ठीक है, आपने पढ़ लिया। अब हमने देखो कैसे लिखा है, द मदर वाज वरिड, कोई दिक्कत नहीं है, माँ परेशान थी। क्यों परेशान थी? बिकॉज रीजन है तो बिकॉज आएगा। बिकॉज हर चाइल्ड्स परफॉर्मेंस, किसका परफॉर्मेंस? चाइल्ड का परफॉर्मेंस, अपोस्ट्रोफी एस है, बिल्कुल सही है, क्योंकि हम किसी पर्टिकुलर पर्सन के परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं। एट स्कूल, कहाँ पे? एट स्कूल वाज डिससेटिस्फैक्ट्री, ठीक है, डिससेटिस्फैक्ट्री होता है या अनसेटिस्फैक्ट्री होता है? करेक्ट, ये गलत तरीके से वर्ड ही यूज किया गया था, ये जो टर्म है यही गलत तरीके से यूज किया गया है। सेटिस्फैक्ट्री होता है और अनसेटिस्फैक्ट्री होता है, डिससेटिस्फैक्ट्री बोल के कोई वर्ड नहीं होता, तो हमारा आंसर हो जाएगा use unsatisfactory instead of dissatisfactory. Clear? चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब आप करने जा रहे हो एक कुछ नया डायरेक्शन, पहले पढ़ लीजिए। आपके पास कुछ ईडियम्स हैं हैविंग फोर रिस्पॉन्सेज, जिनके कुछ अलग-अलग आंसर्स हैं। Tick mark the response which gives the correct meaning of the idiom. आपको उस मीडियम के करेक्ट मीनिंग को बताना है, ठीक है। पहला ईडियम आपके सामने है आउट ऑफ द वे, ठीक है, आउट ऑफ द वे। हम काम करने में माहिर है, कौन सा काम? हम सिलाई का काम करने में माहिर है। आपने मुझे बोल दिया कि जाके कंटेंट राइटिंग करो, जाओ जाके कंटेंट राइटिंग करो, ठीक, क्या वो मेरा काम है? This work is out of my way, out of my genre, जिसको जॉनरे भी बोलते हैं। हम एक तरीके के काम करने में माहिर है, दूसरे तरीके के काम करने में माहिर नहीं है। ये काम मेरे लिए रोजाना का है, वो काम नहीं है, तो क्या हो जाएगा? आउट ऑफ द वे का मतलब ये नहीं होता कि रास्ते से अलग, ठीक है, काम से अलग, आपके यूजुअल काम से अलग होता है। आउट ऑफ द वे का मतलब क्या हो जाएगा फिर? फार अवे नहीं, फार तो दूर के लिए जा रहा है। नॉट कॉमन हो सकता है, कुछ हद तक ये हो सकता है। आउट ऑफ साइट मतलब नजरों से दूर, ये भी नहीं जाएगा। एनवीएस मतलब जेलस, ये भी नहीं जाएगा। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Something which is not common. Eliminate कर दो ऑप्शंस, एलिमिनेट कर दीजिए, देखिए तब भी आप अपने राइट आंसर पे पहुँच जाएँगे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। एंड इन स्मोक, सब धुआँ हो गया, मतलब क्या हुआ? जो चीजें सोची थी क्या वो हुई? नहीं हुई ना। तो धुआँ हो जाने का मतलब ये नहीं होता कि फायर लग गया। आग लगना और एंड इन स्मोक दोनों अलग-अलग होता है, तो यहाँ पे कैच फायर नहीं होगा। दूसरा है कम टू नथिंग। दूसरा आपके सेंटेंस में कम टू नथिंग मतलब आप किसी भी निष्कर्ष पे नहीं पहुँच पाए हैं, ये हो सकता है, है ना, ये हो सकता है। मतलब एंड इन स्मोक मतलब क्या, हमने कुछ बहुत सारी चीजें सोची थी but it all end in smoke, मतलब ये सब कुछ यूँ ही उड़ के चला गया है, मतलब क्या जो हमने सोचा था वो नहीं हुआ, तो इसका मतलब it had came to nothing. Become smoky तो बिल्कुल नहीं होगा, ये तो हम उसका लिटरल मीनिंग बता रहे हैं, ये यहाँ पे नहीं जाएगा। हम ईडियम्स की बात कर रहे हैं, ईडियम्स का मतलब ये नहीं होता कि हम एग्जैक्ट मीनिंग पूछ रहे हैं, और फ्रूटफुल तो कतई ना होगा, है ना। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, something which has come to nothing.
क्लियर? नेक्स्ट है आपके पास take to task. Take to task क्या किया जा सकता है? ठीक है, काम करना है, काम करना है, क्या होगा? रिमाइंड होगा, रिप्रूव होगा, रिजेक्ट होगा या फिर अवॉइड होगा। आपका आंसर सीधा सीधा रिप्रूव होगा। रिजेक्ट और अवॉइड दोनों का मतलब है टास्क आप नहीं कर रहे। रिमाइंड का मतलब याद दिला रहे हैं, लेकिन नहीं, हम तो रिप्रूव कर रहे हैं, हम तो काम को दोबारा करने की बात कर रहे हैं। Clear? Next we have smell a rat. ये हमने आपको पढ़ाया था, भूलिएगा मत, ये हमने आपको पढ़ाया था। रैट हमने क्या कहा था? कहीं पे भी अगर सस्पिशन, संदेह आ जाता है, संदेह है ना, तो वो स्मेल अ रैट होता है। क्या दिख रहा है आपको? स्मेल अ रैट का मतलब ये थोड़ी ना होता है कि आप रैट को चेज कर रहे हैं, उसके पीछे पीछे भाग रहे हैं। इंस्पायर कतई नहीं होगा। इनहेल अ फोल स्मेल ये भी नहीं जाएगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? To suspect will be your answer. Is that clear? It's very easy to relate idioms. जब आप स्पेशली ऑप्शंस के साथ देखेंगे तो ईडियम्स और ज्यादा आसान लगते हैं। इन ब्लैक एंड व्हाइट, आपने जो कहा हमें उस पर कोई भरोसा नहीं है, हमें ये सारी चीजें ब्लैक एंड व्हाइट में चाहिए। मतलब आपकी बातों पे भरोसा नहीं है लेकिन पेन पे हम भरोसा करते हैं। ब्लैक एंड व्हाइट का मतलब होता है समथिंग जहां पे आप पेन को यूज कर रहे हैं आ, किसी डॉक्यूमेंट के प्रूफ की तरह। तो आंसर यहाँ पे कलरलेस होगा क्या? नहीं होगा। ब्लैक एंड व्हाइट का मतलब कलरलेस नहीं होता, ठीक है। इन राइटिंग, अगर आप मेरे एक्सप्लेनेशन से समझे होंगे तो आपको आंसर मिल गया होगा। आंसर यहाँ पे होगा इन राइटिंग। अनकंडीशनल होता नहीं, एंग्री मूड होता नहीं, तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? That you want your thing और your documentation in writing. Clear? चलिए, तो next we have fill in the blanks. आज आप सोच रहे होंगे कि आपको इकट्ठे हमने इतना सारा काम क्यों दे दिया, बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए, the world is fast losing all principles और प्रिंसिपल्स। अब आप बोलेंगे कौन सा, आपको पता है आंसर पता है, हमें पता है आप प्रिंसिपल बोलेंगे, अब लेकिन कौन सा प्रिंसिपल, ए एल वाला या एल ई वाला, यही तो दिक्कत होती है ना। देखो आंसर आपका एल ई होगा। अब आप बोलोगे कैसे होगा? प्रिंसिपल का मतलब होता है official head of a school institution. He is nothing but an official head of a school और institution. Is that clear? The next word is principles. अब ये जो प्रिंसिपल्स है ना, पी एल ई एस, इसका मतलब होता है अ लीगल अथॉरिटी जिसपे आप भरोसा करते हैं, है ना। प्रिंसिपल्स का मतलब होता है अथॉरिटी से किसी चीज को करना या फिर एथिक्स को फॉलो करना। आपके अपने एथिक्स को जब आप फॉलो करते हैं, इसका मतलब होता है प्रिंसिपल। ये सब कुछ डिफरेंट है। एक प्रिंसिपल है जो स्कूल में हेड की तरह बैठा है या किसी इंस्टीट्यूशन का हेड है। अगर प्रिंसिपल्स की बात हो रही है तो यहाँ पे आप बात कर रहे हैं अपने मॉरल्स की, अपने एथिक्स की, अपने काम करने के तरीकों की। Is that clear? दोनों में ये सीधा सीधा डिफरेंस बनता है। तो आपका आंसर यहाँ पे क्या होगा कि ये जो दुनिया है वो अपनी प्रिंसिपल्स को खो रही है, मतलब लोग अब सही चीजों पे कम ध्यान देते हैं, गलत चीजों पे ज्यादा ध्यान देते हैं। क्लियर? चलिए, Next we have the boy dash at the woman whenever she comes near him. एक छोटा सा बच्चा है जो एक वुमेन को कॉन्स्टेंटली घूरता रहता है जब भी वो उसके नजदीक जाती है, ठीक है। The boy dash at the women. अब देखो स्टेयर्स का मतलब होता है सीढ़ी, स्टेयर्स का क्या मतलब होता है? सीढ़ी जिसपे आप चढ़ते हो, है ना। अगर हम नॉर्मल भाषा में बोलते हैं जीने भी बोलते हैं, सीढ़ियां भी बोलते हैं। और स्टेयर्स का मतलब होता है घूरना, किसी को, किसी को देखते रह जाना, है ना। तो यहाँ पे वो जो बॉय है वो सीढ़ियों पे तो चल नहीं रहा, तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? The boy stares at the women whenever she comes near him. Is that clear? चलिए next we have there are many allusions या illusions in this poem. अब आप यहाँ पे कंफ्यूजन ले सकते हो, आप बोलोगे कि यहाँ पे दोनों ही क्यों नहीं जाते। डिफरेंस हम आपको समझाते हैं। इल्यूजन का मतलब होता है something which is not real but appears to be real, hallucination, है ना। कोई चीज असली नहीं है बट वो दिखती है कि असली है, इल्यूजन है, है ना, अजम्पशन। एल्यूजन का मतलब होता है मेंशन, किसी चीज का जिक्र कई बार होना का एल्यूजन बोलते हैं, और किसी चीज का ना होना फिर भी महसूस होना की है उसे इल्यूजन बोलते हैं। अब यहाँ पे क्या है, पोएम में क्या आप छलावे डालेंगे, क्या उससे पोएम का कोई वर्थ रह जाएगा? नहीं ना। हम बोलना चाह रहे हैं कि इस पोएम में कई बार जिक्र किया गया है, तो आंसर मेरा क्या हो जाएगा? अल्यूजन्स इन दिस पोएम। मेरा आंसर होगा अल्यूजन, मेंशन किया गया है, जिक्र किया गया है इस पोएम में कई बार किसी चीज का। क्लियर? चलिए next we have the teacher complimented the boy on his success. आपके पास दो वर्ड्स हैं, कंफ्यूजन हो रहा है ना, कौन से वाले को मार्क करें, सोच लीजिए पहले आंसर, फिर इसके बाद डिस्कस करेंगे। होप आपने ऐसा कर लिया है। देखो आंसर आपका होगा ए, बी नहीं है। अब आप बोलेंगे क्यों नहीं है? यहाँ पे जो कॉम्प्लीमेंट है इसका मतलब होता है किसी को भी अप्रिशिएट करना, अप्रिशिएट करना, खुश होकर किसी को भी, किसी की तारीफ करना, किसी को अप्रिशिएट करना, that is complimented. Fine. Compliment का मतलब होता है, आप कभी किसी बड़े रेस्टोरेंट में गए हैं या रेस्टोरेंट्स में जाते हो, तो जब आप डिनर ऑर्डर करते हैं तो पापड़ आता है ना पहले, वो फ्री का होता है, उसके पैसे लगते हैं क्या? नहीं। हम बोलते हैं नहीं कॉम्प्लीमेंट्री है, इसका मतलब क्या है? वो एडिशनल है, वो इसके अलावा है, है ना। इसका मतलब होता है वो एडिशनल या फिर एक्स्ट्रा की तरह ट्रीट किया जा रहा है, इसीलिए वो कॉम्प्लीमेंट्री है। ठीक है, आपने कार खरीदा, कार के साथ आपको एक की रिंग फ्री मिली, वो क्या है? कॉम्प्लीमेंट्री गिफ्ट है। तो कॉम्प्लीमेंट्री मतलब क्या है? वो एक एडिशनल या फिर एक एक्स्ट्रा गिफ्ट आपको दिया जा रहा है। Is that clear? Sure. चलिए Next we have fish can not breathe या ब्रेथ आउट ऑफ वाटर. दोनों के मीनिंग में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन जो लंग्स के थ्रू एयर को हम इनहेल एक्सहेल करते हैं, हाँ, उसको उसको हम कहते हैं ब्रेथ और इसको हम कहते हैं ब्रीद। सांस लेना ब्रीदिंग होता है, और ब्रेथ का मतलब होता है सांस छोड़ना, ठीक है। कोल्ड ब्रेथ, ब्रेथ नहीं ले, हम ब्रीद करते हैं और हम ब्रेथ लेते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब होता है fish can not breathe out of water, वो आउट ऑफ वाटर इनहेल नहीं कर सकती, they can not breathe, they can not inhale it. Breath का मतलब होता है एक्सहेल करना, दोनों में ये डिफरेंस है। वेरी क्लियर, वेरी क्लियर रखना, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेरा आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, fish can not breathe out of water, they can not inhale out of water. यहाँ एक्सहेल की बात हम नहीं कर रहे, बाहर निकालने की बात हम नहीं कर रहे। समझ में आया? चलिए यहाँ तक तो देख फिल इन द ब्लैंक्स। अब डायरेक्शंस कुछ और है, क्वेश्चंस का सेट अभी भी जारी है, आप देख रहे हो प्रैक्टिस एक्सरसाइज है, आई होप आपको सारे आंसर सही मिल रहे होंगे। Each of the following questions has a group of words or a phrases followed by four choices A, B, C and D. Choose करिए एक ऐसा वर्ड जो अप्रोप्रिएटली सम अप करता है फ्रेजेस को, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हमारे फर्स्ट की तरफ। अब आपका जो पहला ही आपके पास स्टेटमेंट है जिसका मीनिंग आपको समेशन देना है, जिसको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बोलते हैं, वो है one who walks in sleep. उस इंसान को क्या कहा जाएगा जो रात को नींद में चलता हो? नॉक्टर्नल। उल्लू क्या होते हैं? उल्लू किसे कहते हैं? नॉक्टर्नल एनिमल्स। इनको क्यों उल्लू कहा जाता है? जो लोग रात को जगते हैं, हम कहते हैं ना उल्लू जैसे क्यों जग रहे हो, तुमको क्या हो गया, तुम नॉक्टर्नल हो क्या? मतलब वो लोग जो रात को जगते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ रात को जगने की बात नहीं कर रहे हैं, हम तो यहाँ रात को नींद में चलने की बात कर रहे हैं। दूसरा वर्ड है सोमनाब्यूलिस्ट। सोमनाब्यूलिस्ट ही वो वर्ड है। इंसोम्निया किसे कहते हैं आपको पता है? इंसोम्निया इस वर्ड को कैसे देखा जाता है? इंसोम्निया का मीनिंग होता है आपको रात को नींद नहीं आती। लेकिन सौम्या, ये जो सौम्या वर्ड आप देख रहे हो, सोमन वर्ड जो आता है, इसका मतलब होता है रात, रात का, का प्राणी। जब आप रात को चलते हो तो वो सोमनाबुलिस्ट होता है। अगर आप रात को नहीं सो पा रहे तो इंसोम्निया के शिकार हैं, आपको रात को नींद नहीं आती। अगर आप रात भर जगते वाले इंसान हैं तो वो नॉक्टर्नल है, ठीक है, जो रात को ही एक्टिव होते हैं वो नॉक्टर्नल। रात को नींद नहीं आ रही, इंसोम्निया। और अगर आप रात को चल रहे हैं तो सोमनाबुलिस्ट। अब आपको हम आंसर बता दिए, ऑक्यूलिस्ट और आर्नोसिस्ट क्यों नहीं हुआ ये भी समझते हैं पहले। ऑक्यूलिस्ट वो लोग होते हैं जो ऑप्टिशियंस भी होते हैं, ठीक है, जो लोग आंखों का इलाज विलाज करते हैं उनको भी हम ऑक्यूलिस्ट बोलते हैं। और आर्सोनिस्ट वो लोग होते हैं जो लोग किसी भी चीज को इंटेंशनली आग लगा देते हैं, बस ये सोचकर कि उसको डिस्ट्रॉय करना है। आदत होती है इन लोगों की। तो one who can set things on fire in order to destroy अगर पूछा जाएगा तो आप आंसर देंगे आर्सोनिस्ट।
Is that clear? चलिए next we have a string of beads used in counting prayers. आपने माला देखा है 108 जिसमें फेरे होते हैं, उसमें 108 बीड बनी होती हैं, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? माला की उन बीड्स का जो जुड़ना होता है एक साथ जिस माला में उसको पिरोया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, पहले देखते हैं। पहला वर्ड है रोजरी। रोजरी ही आपके एक्चुअली आंसर है, क्यों है वो हम बताते हैं। इसको बोला ही रोजरी जाता है, लेकिन पर्ल्स क्यों नहीं हुआ पहले ये भी समझते हैं। पर्ल्स तो खुद बीड्स हैं, स्ट्रिंग ऑफ बीड्स नहीं है। पर्ल्स क्या है? मोती है ना, वो खुद एक बीड है, वो खुद एक जेम है, है ना, लेकिन वो आपके सेंटेंस में स्ट्रिंग ऑफ बीड्स तो थोड़ी ना है, एक साथ सीधे में पिरोया गया है ऐसा थोड़ी ना बोला है। चेन होगा नहीं, चेन लिटरली वो चीज होती है जिसमें चीजों को डाला जाता है, जिसमें जेम्स को अटैच किया जाता है, एम्बेलिश किया जाता है, खूबसूरत बनाया जाता है, है ना। और दूसरा मीनिंग है रकस। रकस का मतलब होता है वेरी लाउड नॉइज। यहाँ पे जो इसका मीनिंग अगर जाएगा तो इसका मीनिंग होगा लाउड नॉइज। ये बहुत इरिटेटिंग होता है, ठीक है, ये बहुत इरिटेटिंग होता है, तब यहाँ पे आ जाएगा आपका रकस। तो आंसर हो जाएगा स्ट्रिंग ऑफ बीट्स। अगर कोई पूछेगा तो आप आंसर दोगे रोजरी। सॉर्टेड। चलिए next we have a stage और प्लेटफॉर्म फॉर पब्लिक स्पीकिंग। इसको हम एक्चुअली बोलते हैं रोस्ट्रम। अब देखो यहाँ पे ये आंसर क्यों हो रहा है, आल्टर क्या होता है, पेडेस्टल और आल्टर क्या होता है, देखो पहले समझो। ऑल्टर वो होता है जो एक प्लेटफॉर्म की तरह होता है जिसके ऊपर कोई चीज रखी जाती है, ठीक है, या जिसके ऊपर से कोई पर्सन हाथ रख के ऐसे करके स्पीच दे रहा होता है, वो जो एक पोडियम बनता है ना उसको आल्टर बोलते हैं। पेडेस्टल वो चीज होती है जहाँ से नीचे से वो ऊपर की तरफ जाती है, एक ऐसा सपोर्ट होता है, बेस होता है जिसके ऊपर कोई चीज रखी जाती है, उसको पेडेस्टल कहते हैं। मतलब नीचे से वो एक ग्राउंड से सपोर्ट जुड़ा होगा जिसके ऊपर कोई चीज, मॉन्यूमेंट रखा गया, कोई एंटीक रख दिया गया, वो पेडेस्टल। अल्टर वो चीज होता है जो पोडियम की तरह एक्ट करता है, जिसके ऊपर खड़े होकर आप बात करते हो, जिसके ऊपर कोई किताब होगी जिसको देख देख के आप बातें करते हो या फिर आप उसके बारे में समझा रहे होते हो। रोस्ट्रम होता है वो ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे आप पब्लिकली लोगों को, पब्लिकली लोगों के साथ बात कर रहे होते हो। एग्जैक्टली। और पल्पिट का मतलब भी यही होता है जहाँ से कोई प्रीचर बोल रहा होता है। सॉर्टेड। आल्टर का एक मीनिंग और है, क्रिश्चियन में अगर आप आल्टर वर्ड देखोगे तो इसका मतलब ऐसी टेबल होती है जहाँ पे लोग वाइन और ब्रेड को डिस्प्ले करते हैं खाने के लिए लोगों के। आल्टर उसको भी बोला जाता है। जीसस क्राइस्ट में ये यूज हुआ है, जब जीसस का चल रहा था, वो जो सपर, अ, ऑर्गेनाइज किया गया था, तो वो आल्टर पे रखा गया था। आल्टर एक तरह की टेबल भी होती है जिसपे आप कोई कपड़ा बिछा देते हो और इसके बाद उस पर अलग-अलग ब्रेड, वाइन्स के अलग-अलग आप डिशेस को ऑर्गेनाइज कर देते हो, उसको भी हम आल्टर बोलते हैं। क्लियर? चलिए next we have Present at all times at all places, हर जगह हर समय प्रेजेंट वाला इंसान कौन है? ओमनी प्रेजेंट, भगवान हर जगह है, है ना। अब कौन कौन से वर्ड्स आ रहे हैं देखो, अगर हम सिंपली आपसे पूछे कि ओमनीसिएंट का मतलब होता है क्या, तो आप बोलोगे वो पर्सन जो सब जानता है, knows everything, one who knows everything. इसके बाद आ रहा है ऑमनीपोटेंट। ऑमनीपोटेंट का मीनिंग होता है वो इंसान जो कि हर जगह आपको एक ऐसा पावर है जो हमेशा आपके साथ चलता है, ठीक है, यूनिवर्सल पावर। ऑमनीवोरस जो लोग दोनों पे फीड करते हैं, और ऑमनीपोटेंट की अगर बात की जाए तो वो इंसान जो हर जगह हर समय हमेशा प्रेजेंट होता है, जो जनरली हम लोग गॉड को समझते हैं। Clear? The next is one who behaves amorously या amorously without serious intent. वो आपसे बात कर रहा है, वो आपसे हंसी मजाक कर रहा है, लेकिन उसका कोई सीरियस इंटेंशन नहीं है, तो वो क्या कर रहा है? He is not courtly. Courtly का मीनिंग ये नहीं होता, वो आपके साथ फ्लर्ट कर रहा है, ठीक है। अगर हम फ्लिपेंट वर्ड को बोलेंगे या फ्रिवोलस वर्ड को बोलेंगे तो देखो फ्लिपेंट का मतलब होता है नॉट शोइंग, uh, सीरियसनेस, लेकिन ये डिसरिस्पेक्टफुल होता है, दिस इज डिसरिस्पेक्टफुल। और अगर हम फ्रिवोलस का मतलब बोलेंगे तो it is not having any serious purpose, but यहाँ इंटेंट की बात नहीं आ रही, यहाँ पे हम बोल रहे हैं not having a serious purpose. अब यहाँ पे जो हम टर्म यूज कर रहे हैं वो किसके लिए बोल रहे हैं कि हम ऐसी चीजों की बात कर रहे हैं जिसमें कोई सीरियस इंटेंट नहीं है। आप हंसी मजाक कर रहे हैं, आप घूम रहे हैं इर्द गिर्द, लेकिन सीरियसली नहीं घूम रहे। आप किसी के साथ, किसी को आप बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्स दे रहे हैं but not seriously, that is intent, that is flirt. Clear? अब आते हैं क्लोज टेस्ट की तरफ। हमने आपसे क्या कहा था? प्रैक्टिस एक्सरसाइज है भाई, चलता रहेगा। स्टार्ट करते हैं आपका फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। गोल सेटिंग, किसी भी गोल को सेट करना is not an dash exercise. Not है तो जो टर्म जाएगा वो पॉजिटिव होगा क्योंकि ऑलरेडी नेगेटिव है, तो डिफिकल्ट होगा नहीं। क्लियर एक्सरसाइज हो सकता है क्या? कभी नहीं। Is not a worthwhile, ये भी पॉजिटिव है लेकिन गलत तरीके से। तो आंसर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा? Is not an easy exercise. क्या हो जाएगा answer? Is not an easy exercise. It requires considerable desire and dedication. इसको क्या चाहिए? कंसिडरेबल डिजायर चाहिए, डेडिकेशन चाहिए, to sit down and work your way, जहां पे आप बैठोगे और अपना काम सोचोगे, थ्रू डैश स्टेप। अब आप स्टेप कैसे लेंगे? एक एक करके या सारे स्टेप एक साथ ले लेंगे? क्या करेंगे? एक एक करके स्टेप लेंगे ना, तो एंटायर स्टेप तो होगा नहीं, ईच स्टेप हो सकता है क्योंकि इंडिविजुअल है, है ना। यहाँ पे आप बात कर रहे हैं इंडिविजुअल स्टेप्स की। आप क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? It requires considerable desire and dedication to sit down, कि आप बैठो और आप हर एक स्टेप को इंडिविजुअली लो, है ना, and work your way through individual steps. तो ईच आ सकता है, होल आएगा नहीं है क्योंकि ये पूरा होता है और एब्सोल्यूट का मतलब भी पूरा होता है, तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Through each step. Clear?
Next, it also takes a dash belief. इसको कैसी बिलीफ चाहिए? हमें अगर अपना गोल सेट करना है तो हमारा बिलीफ कैसा होना चाहिए? सॉलिड होना चाहिए ना। तो देखो सिंसियर हो सकता है, लेकिन आगे बढ़ते हैं। हाफ हार्टेड बिलीफ होगा क्या? आप आधे मन से चाहते हैं कोई चीज? नहीं। ल्यूक वार्म तो वाटर होता है, है ना, हल्का गर्म, ये तो होगा नहीं। और लाइट हार्टेड होगा नहीं, इसका मतलब खुशी खुशी नहीं। हमें एक ऐसा गोल सेटिंग के लिए चाहिए, एक ऐसा बिलीफ चाहिए, सिंसियर बिलीफ चाहिए। हमें सिंसियर होना पड़ेगा अपने गोल को सेट करने के लिए। In the value of your goal, हम क्या बोल रहे हैं? It also takes a sincere belief in the value of your goal and in your dash to reach it. और इससे पता चलता है कि आप उस तक कैसे पहुँचना चाहते हैं। तो आंसर क्या होगा? आपकी ability to reach it, willingness, आपके चाहने से आप अपने गोल पे थोड़ी ना पहुँच जाएँगे, है ना। हमें क्या दिखाना होगा? हमें, हमें दिखाना होगा अपना काम, अपनी एबिलिटी दिखाना होगा ताकि हम कुछ प्रूव कर सके। क्योंकि आपके चाहने से, देखो अगर डिजायर होता तो विलिंगनेस भी हो सकता था, क्योंकि विलिंगनेस नहीं हो रहा तो डिजायर क्यों होगा? डिजायर मतलब इच्छा, हमारी इच्छा से हम राजा बन जाएँगे, ऐसे थोड़ी ना होता है, है ना। और एम्बिशन यहाँ पे होगा नहीं, एम्बिशन का मतलब होता है सस्टेनेशन, जो कि यहाँ पे आंसर नहीं चाहेगा, तो आंसर क्या हो जाएगा? Ability. Goal setting is a thinking exercise. Goal setting क्या है? सेटिंग करना गोल को क्या है? It is a thinking exercise, एक थॉट प्रोसेस है दैट एक्टिवेट्स, जो कि हमारे एक्टिवेट करता है नेचुरल सक्सेस सिस्टम को, किसमें? आपके अंदर, विद इन यू, इनसाइड यू नहीं होगा, आपके अंदर। हम समूह, संपूर्ण की बात कर रहे हैं। इनसाइड मतलब आपके अंदर होता है, लेकिन यहाँ पे इनसाइड यू नहीं हो सकता। It is a thinking exercise within your brain, not inside your brain, है ना। In the same way of तो जाता नहीं और अमोंग होता नहीं। तो आपके पास आपका आंसर हो गया, यहाँ पे आंसर हो जाएगा विद इन यू। ये तो था आपका फर्स्ट स्लाइड। यहाँ पे पाँच क्वेश्चन थे, आई होप आपको पाँचों सही मिले होंगे। आगे बढ़ते हैं। It engages your inner power and resourcefulness much like a car's transmission. ये कैसा है? एक लगभग कार के ट्रांसमिशन जैसा। एंगेजेस द डैश, है ना। एंगेजेस क्या? कार से क्या जुड़ा हुआ है? Engine. Engages the engine when it is shifted out of neutral. It engages your inner power and resourcefulness. हमें अगर गोल सेट करना है तो हमें हमारे इनर पावर को यूज करना होगा और रिसोर्सेज को यूज करना होगा, जैसे कि एक कार ट्रांसमिशन होता है। कब? जब वो अपने एंगेज करता है इंजन को when it is shifted from neutral या शिफ्टेड आउट ऑफ न्यूट्रल। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा इंजन, क्योंकि देखो इग्निशन का मतलब होता है ऊपर की तरफ जाना, है ना, तो ये होगा नहीं। व्हील्स होगा नहीं, व्हील कैसे आपके, अ, एम्बिशन को पूरा करेगा, है ना। इंजन है वो चीज जो कार को चलाती है, कि व्हील चलाती है, इंजन की वजह से व्हील चलती है ना, और रियर होगा नहीं।
The next is a big challenge. A big challenging goal cause the relative या causes the creative juices in you to what? आपके अंदर सबसे बड़ा चैलेंजिंग गोल क्या है? Challenging goal causes the relative juices. जब हम किसी गोल को सेट कर लेते हैं तो हमारे अंदर के जितने क्रिएटिव जूसेस हैं वो क्या होते हैं, वो बाहर आते हैं, वो फ्लो करते हैं। देखो जूसेस इमर्ज नहीं कर सकते, जूस तो फ्लो करेगा, क्योंकि यहाँ जूस वर्ड यूज है इसीलिए हमारा आंसर यहाँ पे फ्लो आ रहा है, हम इमर्ज नहीं बोल सकते। इमर्ज विक्टोरियस होता है, यू कैन इमर्ज विक्टोरियस, है ना, मतलब आप बाहर निकल के आए विक्टोरियस। लेकिन यहाँ पे क्योंकि जूसेस वर्ड है, क्लोजेस किसके अकॉर्डिंग होता है, वर्ड्स के अकॉर्डिंग होता है, तो यहाँ पे जूसेस की वजह से आंसर जो आ रहा है वो है फ्लो। दूसरा, you will find renewed energy. आपके अंदर आपको महसूस होगा कि जब आपने अपना गोल सेट कर लिया है, सारी चीजों को बिल्कुल सही करके, आपके अंदर की एनर्जी और ज्यादा रिन्यूड हो गई, आप बहुत ज्यादा एनर्जेटिक फील कर रहे हैं। Dedication and enthusiasm as you head down the path, जब आप नीचे की तरफ जाएँगे, head down the path you have chosen, जब आप अपनी ही चूज की हुई पाथ पे वापस जाएँगे। देखो आप पाथ इन्वेंट कर नहीं सकते, पार्क को मार्क कर नहीं सकते, और अगर हम बैक जाएँ तो आप पार्क को खरीद भी नहीं सकते या देख भी नहीं सकते, है ना। तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, for a path that you have chosen. Clear? बचे दो और। When you think of big goals, जब आप बड़ी चीजों के बारे में सोचते हैं, you automatically expect dash results. अब अगर बड़ा सोचोगे तो रिजल्ट भी तो बड़ा होगा, तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, and what do you expect is big results. Remember, the size of your goal is determined by the size of your belief. जितना बड़ा सोचेंगे उतना ही बड़ा आपका बिलीफ होना चाहिए। तो आंसर भी यहाँ पे क्या होगा, बिग से बिग, साइज से साइज। क्लियर? आई होप आज के क्लोज टेस्ट में आपको मार्क्स पूरे आए होंगे एंड आई होप आज का जो सेशन है वो आपके लिए बहुत फ्रूटफुल रहा होगा। इकट्ठे प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस हमेशा अच्छे लगते हैं, मजेदार होते हैं। आई होप आज का आपका स्कोर कार्ड अच्छा रहा होगा। Now keep on revising all your taught exercises. तब तक के लिए thank you for joining us.